ब्रिवान कैसे हो आप सब उम्मीद करती हूं कि आप सब ठीक होंगे तो गाइच आज मैं ब्लॉग साम से स्टार्ट कर रहे हूं इस समें टाइम हो रहा है साड़े-चार में आप लोग को टाइम भी बता देती हूं और देख रहे हूं आज मैंने पने बाल को ऐसा बनाया है जूडा बनाया है примदability चैसा लगा रहा है जूडा बना लेते हैं है आज मैंने काजल लगाया था काजल छुटे नहीं है पता नहीं यहिमारे अब आपके भावी की उपर काजल अच्छा लगता है एक नहीं अब आप νगों से पोचांगे तहीत पता चले ग us आज मैं जो हैं न सो गई थी क्यां द ikkeणि थक चूकी थी तो आपके भाया को खाना खिलाया फिर बरतर सारे धुले तब मैंने सुचा थोड़ी सी रेश्ट कर लूँ अभी चाय बनाने की टाइम हो जाएगी नास्ते की आप लोग को पता ही लागडाउन की वज़ा से आपके भाईया भी इस टाइम धर पे ही है और लागडाउन तो तीन मही तक कर दिया हैं आपको पता है और तेन मही तक चला गया अच्छा ए यह चला गया सब्सक्राइम हम लोगों की लिए हे चार रही है हुद के लिए है खोड़ा सा भूप मेरा पर जांसा पर जालतार जो उ reproductive कि आज साधर पहने इसाधर किशिजा को सभगा, मैंने के साघिए में यह को आज साढ़ को मत पहना और तो मट Bae जो color है हमारे उपर अच्छी लगती नहीं है अच्छी तो लग रही है पताने क्यों को ये color पसंद ही नहीं आता वो बोलते हैं कि इस साडी को मत पेना करो तो जदातर मैं इस साडी को नहीं पेहनती कभी कभार पेहन लेती हूं हमेशा नहीं पेहनती तो भाईया भी उठ गए मतलब अभय आपके अभय उठ गए मिलना चाहते हो आप लोग चलो मिलवा देते हैं जानवी हमारी जो क्यूट सी है और खेलने के लिए बाहर गई है पर्दे उठ रहे हैं तो यह जो है उठ गए हैं अब हम आप लोग को इन से मिलवा देते हैं तो काईच आज मैं जो बनाने वाली हूं कर रहे ले की कलाची आप लोग के साथ उसकी रिजपी जरूर सेयर करेंगे आप लोग उसका बेट करते रहना हैं बहुत जल्दी भाभी जो है रेश पी सेयर करने वाली है क्योंकि अब ही हम थोड़ी देर बाद हम बनाने वाली हैं सा करेलि आज के सब्सक्राइब 2 पाजारे एक कारेलि के यर कि ऐ रॉजजी बनाने करेले करेलिव बनाना तो तो ज Name när लुजब ने का थीं बनाते हैं व gaan वैंसे अपड़ों के साथ से देखते हैं आपकी भाबी की जघो रीज regen पसंद आगी अगर पसंद के सब s sempre प्रिमेंट में जरूर बताना तो चलो हम आप लोगों को अभय से मिलवा देख रहें मेरी टीवी है आपके भाईया का साइट तमा है लला अभय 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 मेरक सोना बेबी मेरा बच्चा याशोयात मैं आसे याशोयात मैं आसे बोली नंदे लाला राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला बोली मुसका के मैया ललन से बताई आधी राती को भय उजाला इसलिए राधा गोरी श्यां में तू हिकाला मैया मेरा योगा कर रहा है योगा देख रहे हो आप सब आप क्या फेजी योगा कर रहे है यह देखो पहले एक पैर उठाएंगे फिर दूसरा पैर फिर ओ वाला हाथ उठाएंगे फिर ओ वाला यह देखो अब इमत के ना मेरा छोटा सा बाबु कितना समस्दार है देख रहे हो आप लोगों को योगा सिखा रहे है यह देखो देखो सिखा रहे ना आप लोग मिली ए ना चलो चलते हैं और बाते काफी ज़्यादा हो गई हम आप लोगों से थोड़ी देर बाद-भावि फिर मुराकात करेंगी तो मेरे प्यारे दोस्तों चलो जैसा मैंने कहा था कि आजetah हम कैयले की कलॉजी बनाएंगे कलोजी का मसाला हम तयार कर रहे हैं तो आप लोग धियान से देखिए कि हम मसाले में क्या क्या यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो मैंने दो बड़े प्याज लिये थे और उसके बाद मैंने इसमें जीरा डाला लैसुन डाला लैसुन आप ज्यादा डाल मैं हरी धनिया की पतीले हूँ ,या वह साप पानी से थूल लेती है तो गाईज ऑब सारे निखिसर में टीयार करते हैं टो यहाँ पर देख रहे हैं मैंसाले को पीछ भारे की से पीछ पीछता है और इसके चलो हम करेयले के चिलके निकाल लेते जितने हमारे पास करेले हैं, हम सारे करेले के छिलके निकाल लेंगे तो गाई जी मैंने सबसे पहले करेले को साप पाने से दुल लिया था उसके बाद हम छिलका उतार रहे हैं तो जितने भी हमारे पास करेले हैं, सारे छिलके हम निकाल लेंगे आप लोग कर दो और नीकाल भाला ले देकों न प्रीक हमारा नीकाल भाल नीकाल रहे है अधर हम गोलिंग नो आप गना पर वेडियो काई घयाओ अधर दुक्त दूर्ट आप लोग देख रहे हो हमसाला मेरी अजन्रालक बढ़ी decía जितने भी हम मसाले पीशे हुए है तो आप लोग देख रहे हो मैं यहां पर अमचुर पाउडर का प्रियोग नहीं कर रहे हूं हमने यहां पर खटाई होती है आम की उसके मसाले निकाल लिये थे प्लेट में वही हम इस मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगी ठीक है गाइच देख रहे हो अब इसमें हम सादा अंसार नमक मिलाएंगे और एक चिम्मच के सहारे से हम इस मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आप नमक अपने हिसाब से डाल सकती हो कम जादा अब यहां पर हम नहीं कहांगे कि आप इतने नमक डालो जितना आपको पसंद हो आप करेले को कमक्रेद कट कर दिम निकाल हैं तो कोई स्वाद रेना लिगी का मतलब लेखेए था HOLOGI निकाल में कट tuda है तीक है फिर आप लोग देख रहे हो मैं यहां पे चिममच का सहारा ली हूं मैं अब सालै डाल हुँ कैसे अगर आप जल्दी हो तो आप अपने हाथों का प्रियोक कर सकते हो लेकिन ये भी पूछोगी भाबी आप चिम्म्मच का प्रियोग क्यों कर रही हो ? इसलिए क्योंकि हमारे पास फास्ते हैels चोटा पूर करके लिए मघया है .. अभे को दिखत हो सकती है इसलिए जो हम चेममच का सहारा ले रहे हैं अगर आप को चेममच से भर न असान नहीं लगता तो आप अपनी हाथों का प्रियोग कर सकते हो तो लीतों हम भर लेते हैं और आप लोगों से थोड़ी दर बाद मुलाकात करते हैं तब तक आप लोग देखिए कि हम किस तरीके से करेले भर रहे हैं ठीक है गाइच आप लोगों ने देखा यह मैंने करेले को जो है तयार कर लिया है कलोजी के लिए करेले मैंने कलोजी के लिए तयार की है अब इस तेल में डाल देंगे पकने के लिए तेल थोड़ा ज्यादा है ताकि जो करेला है अच्छे से गल जाए और अब भाबी कौन सा तेल है तो गाइज यह राई का तेल है यानि सर्सो का तेल बोला जाता है गाव में और जो मसाले पचे थे उसे भी हम उपर से डाल देंगे ताकि इसका फ्लेवर और अच्छा आए आप लोग देखी सकते हो तो इसके बाद हम थाली से ढख देंगे और 15-20 मिनट तक हम स्लो करके पकाएंगे तो गाइज आप लोग देखो यह मेरी करेले की कलोजी बनके रेडी हो गई है और कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताना हम आप लोगों का इंतिजार करेंगे और हाँ गाइज अगर हच से ज़्यादा पसंद आई हो तो आप लोग भी एक बार इसी तरीके से ट्राइ जरूर करना और खाना फिर उसके बाद मुझे जो है फिर बताना कि हाँ भाब अच्छी लगी ना आप लोग एक बार जरूर ट्राइ करना बना के जिस तरीके से हमने आप लोग के साथ सेयर किया है और बहुत ही स्वाधिश्ट होती है सच में गाइज और उसकी जो खुसबू है ना बहुत अच्छी आ रही थी तो चलो चलते हैं क्योंकि ब्लॉग काफ स्वाइश्ट